महाराष्ट्र में हुए राजनीतिक खेल को sharad pawar के लिए भले ही बड़ा झटका माना जा रहा हो, लेकिन इससे बड़ा झटका विपक्षी एकता को लगा है। ऐसे में ये कहना ज्यादा सटीक होगा कि महाराष्ट्र में केवल sharad pawar की पार्टी ncp ही नहीं टूटी, बल्कि विपक्षी एकजुटता बनने से पहले ही बिखर गई है। congress और nitish kumar की कोशिशें नए दलों को साथ लाने की थी, पर यहाँ तो अपने ही कुनबे में सेंध लग गई। ncp के कई विधायकों ने bjp और eknath shinde वाली shiv sena से हाथ मिला लिया। कर्नाटक फतह के बाद congress जिस तरह से उत्साह में आगे बढ़ रही थी, महाराष्ट्र में ajit pawar के खेल ने दो हज़ार चौबीस से पहले एंटी bjp फ्रंट की सारी इंजीनियरिंग पर ब्रेक लगा दिया। इधर पीएम मोदी की अगुवाई में तीसरी बार सरकार बनाने की रणनीति पर काम कर रही bjp को बड़ी ताकत मिली है। पिछले कुछ दिनों से संकेत मिलने लगे थे कि मोदी शाह दो हज़ार चौबीस के चुनाव में उतरने से पहले एनडीए के कुनबे को फिर से मजबूत करना चाहते हैं। इस तरह से देखें तो bjp ने एक तीर से दो निशाने साधे हैं। उसने अपनी ताकत तो बढ़ाई, लेकिन ajit pawar के जरिए विपक्ष का किला बनने से पहले ही तोड़ दिया। ajit pawar की एनडीए में एंट्री ऐसे समय में हुई है जब bjp के चाणक्य कहे जाने वाले अमित शाह बिहार और यूपी में महत्वपूर्ण एमबीसी और ओबीसी प्लेयर्स, मछुआरों और नाविकों की विकासशील इंसान पार्टी के मुकेश सहनी और ओम प्रकाश राजभर की सुहेल देव भारतीय समाज पार्टी को bjp के करीब ले आए हैं। इधर यह भी चर्चा जोरों पर है कि शिरोमणि अकाली दल, तेलुगु देशम पार्टी और बिहार के ओबीसी चेहरे उपेंद्र कुशवाहा की एनडीए में फिर वापसी हो सकती है। बता दें कि कुछ दिन पहले ही महादलित नेता जीतन राम मांझी भी bjp में आए हैं। वहीं ncp के महाराष्ट्र में bjp सरकार में शामिल होने के बाद कयास लगाए जा रहे हैं कि केंद्र में बड़ा फेरबदल हो सकता है। कुछ मंत्रियों के विभाग बदले जा सकते हैं तो कुछ नए चेहरों को जगह मिल सकती है। पिछले चौबीस घंटे के घटनाक्रम को देखते हुए यह भी कहा जा रहा है कि sharad pawar के वफादार praful patel भी केंद्र में मंत्री बन जाएं तो किसी को आश्चर्य नहीं होना चाहिए। यही नहीं, shiv sena के शिंदे गुट को भी सरकार में जगह मिल सकती है। इसी बीच bjp के नेता ने यह कह डाला कि महाराष्ट्र में जो कुछ हुआ है उससे कथित विपक्षी एकता चकनाचूर हो चुकी है। अलायंस में शामिल पार्टियां अपना अपना राग अलाप रही हैं। bjp के नेता ने कहा कि आम आदमी पार्टी के अरविंद केजरीवाल ने पहले ही अलायंस को गुड बाय कह दिया है। टीएमसी के नेता साफ कह रहे हैं कि उन्हें पश्चिम बंगाल में कोई गठबंधन नहीं चाहिए। ऐसे में साफ है कि विपक्षी एकता जैसी कोई चीज है ही नहीं। पूरी की पूरी ncp फैमिली एनडीए की तरफ शिफ्ट हो गई और अब विपक्षी एकता का प्लान महज मजाक बनकर रह गया है। ऐसे में अब देखना यह है कि sharad pawar के साथ विपक्षी एकता bjp के इस चार सौ चालीस वोल्ट के झटके से कैसे उबरती है। एनबीटी ऑनलाइन की रिपोर्ट।